यहां पर सहित खान पूर रेलवे इस्टेशन में तीन इस्टेशन बन चुके हैं गाईग सबसे पुराना रेलवे इस्टेशन यह है अलो फ्रेंज गुड मॉर्लिंग शुस्सिकल अदाब कैसे हैं आप सब मेरा नम मुहमद अलीम है और आप देख रहे हैं मिश्टर ब्लोग तो जैसा कि आप देख सकते हैं लूप लाइन यहां पर अभी बन रही है और हमारे कुछ पड़ोश के गाउं की लोग हैं यहां पर घूम रहें टाइम पास कर रहे हैं क्योंकि इन लोग के पास कोई काम नहीं है यहां पर कोई कम्पनी और तो है नहीं इसे की जो काम कर सके सब ओन बिजनेस वाले आदमी हैं तो गाइस पिसली वीडियो में आपने देखा था एक अभी लाइन बाखी पूरी-पूरी है ना लोप लाइन एक दोस्तो आज ऐसा कि आप देख सकते हैं यह रेलवे किरासिंग है साइद खानपुर की और यह देखिए अभी एक लोप लाइन अभी बन रही है जो कि एक एक नंबर प्रेट फार्म पे जाएगी यहां पर अभी सिलीपर बिछाए गये हैं और लाइन बिछाना भी बाकी है प फ्रेड नहीं कोई मसीन है यहां पर जो खड़ी हुई है और यहां पर कुछ काम चल रहा है दिखाते हैं आपको मसाला भर रहा हो काहो सिगनल वाले कुनों है यहां पर नया सिगनल भी एक बनाया गया है देखिए और दोस्तों आपको एक बा звон बताने है अभी चारों तरफ एकदम सरसों के फोल पीली पीली दिख रहे है जहां पर आप देखेंगे धर भी देखेंगे उधर आपको सरसों के फोल देखेंगे धर भी है तो गाइस अगर गाओं में रहते हैं तो काफी अच्छी हाव आपको मिलती होगी आज का दिन बहुत अच्छा था और यहां पर एक मसीन खड़ी हुई है देखिए देखिए दोस्तों यह है मसीन और दोस्तों आपको बताया दें कि सेट खान पूर रेलवे स्टेशन पर जो बिरिज है वो रख गया है यहां पर आप देख सकते हैं आपको बिरिज दिख रहोगा लेकिन अभी सीड़ियां उगरा इसमें नहीं बनाई गई हैं बन रही है मैं आपको पास से चलके आपको कु खान पूर रेलवेश्टेशन का कुछ अपडेट लेते हैं कैसा इनको लग रहा है कैसा फील हो रहा है तो बताlor ब्रूबुमा के बहुत बहुत भाई है अच्छा पहले से जो पहला सीन था मलब कहले से कितना अच्छा लग रहा है आपको यह पुराना बन गया है और में रासिंग भी रुकेगी तीन चार ट्रेन से अच्छाइब अच्छा आप सुनने में आया है कि यहां पर मेमो करा भी रुकेंगी तीन चार ट्रेन रुकेंगी तो आप देख सकते हैं यह प्लेट फार्म यहां से शुरू हो चुका है सम्थिंग एक किलो मीटर की रेंज में प्लेट फार्म है और आपको ब्रिज भी दिख रहा होगा यहां पर कुछ कामगरा भी चल रहा है हमारे गाओं के भी लड़के यहां काम करते हैं सचेन क्या हाल है कहां तक काम पहुचाए 12 वंकी तक चलिए ठीक है आगे दिखाते हैं तो हमारे गाओं के भी लोग यहां पर काम करते हैं और देखे ब्रिज यहां पर रख गया है और यहाँ पर welding उगेरा हो रहा है मैं आपको नस्दीक से चलके आपको दिखाता हूँ इदर हैटरा उगेरा भी है इस्टोर बनाया हुआ है यहाँ पर और यहाँ पर एक दो तीन लाइन अभी complete है जैसा कि आपने देखा पीछे साइड में यह देखे यहाँ पर एक लाइन अभी किरासिंग से लेके हुए आ रही है मलब यहाँ तक अभी सिलीपर गिट्टी बिशाना बाकी है लाइन पूरी बिशाना बाकी है और यह रहा प्लेटफार्म जो दिवार से बनी है यह प्लेटफार्म नंबर एक बनेगा और काफी यहाँ पर मिट्टी पाटना पड़ेगा तो कि यहाँ पर काफी ज्यादा नीचा है तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर साम हो रही है सम्तिंग साढ़े चार-पांच बज रहे हैं तो अभी सूरजी साइड में हैं बारावंगी के साइड में मैं बिरीज के उस साइड जाओंगा तो काफी ज़्यादा अच्छा नजारा आपको देखने के लिए मिलेगा तो गाइज जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर अभी काम चल रहा है बिरीज के उपर वेल्डिंग वेरा हो रही है तो गाइज अभी उपर वेल्डिंग हो रही है और हम उपर ही देख रहे थे नीचे गड़ा था इस साइड में सिलीपर के बीच में गड़ा था और हमार लोग के लिए और आप लोग वीडियो लाइक शेयर नहीं करते हैं मैं आपको बैक कमरे सुना दिखाता हूँ इस्टेशन करना जा रहा है यह देखिए अब इधर भी पूरा काम बागी है यह देखिए सीड़ी और यहां पर बनेगी और इस साइड में सीड़ी बनेगी यह यहां पर क्राइसिंग आपको दिख रही होगी क्राइसिंग काफी पास में है और यहां पर एक ट्रेन भी खड़ी होई है मसीन पर यह आए का तुम हो आए गयो तो अभी यहां पर इंटर लोग पूरी तरीके से बागी है प्लेट फार्म नंबर दो पर और यहां पर संथिंग अभी काम काफी चलेगा प्लेट फार्म नंबर दो पर पूरी तरीके से इंटर लोग बागी है अभी मेट्टी भी लेबल नहीं हुई है यहां पर कुछ मसीन खड़ी हुई है और प्लेट फार्म नंबर एक तो अभी तूटना ही बागी है तूटेगा फिर सिलिपर भिशाएंगे फिर लाइन प्लेसर मसीन है यह और यहां पर अभी पानी चलाने जा रहे हैं भाई साब बोरिंग है यहां पर इसमें पानी भरेंगे सीमें डालेंगे कंक्रीट बना रहे हैं मसाला बना रहे हैं तो आज कल टेक्नोलोजी आज इतनी बढ़ चुकी है देखिए तो काफी टाइम लगता काफी ज्यादा द्हुआ निगला इंजन से आज एक सकते हैं यह नया इस्टेशन है तो दोस्तों आपको बता दें कि 1818 में यह पुराना रेल वेज टेशन साहिद खानपुर का बना था हमारे गाओं के पुषपडोसी लोग बता रहे हैं 1818 में है ना जब यहां पर अंग् आग्रेज के आने से पहले बढ़ा था यहां पर सैटकानपुर रेलेवेश्ट्यस्टन में तीन इस्टेशन बन चुके हैं गाईच सबसे पुराना रेलेशी स्टेसन यह है पहले टिकर्ट यहां मिलते सैं उसके बाद आगे बना हुआ है वह देखिए आप उसके बाद यह बनाया गया है यह देखिए उसके बाद यह बनाया गया उसके बाद और आगे है कि स्टेशन जो अभी बना है 2023 में आप देख सकते हैं तो गाई जाते हैं मेन पॉइंट पे यहाँ पर लाइटरिंग और जाड़ा कि कोई ब्यवस्था नहीं है अभी तक चैसा कि आप देख रहे हैं यह तो साज लाइटरिंग है क्या है पता नहीं लेकिन आम ही रेल्वे स्टेशन पर कोई भी रेल्वे स्टेशन का हमने वीडियो बनाया है वहां पर लाइटरिंग की प्यूस्ता बिल्कुल सैथ खान पूर रेलवे स्टेसन के वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और हम मिलते हैं इनेस्ट वीडियो में अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें सेर करें सब्सक्राइब करें चैनल को और हम मिलते हैं इनेस्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहीन जै भारत